नमस्कार दोस्तों, एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अभी हम इस वीडियो में 2024 बोर्ड परीक्षा में आने वाला Social Science का काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाले हैं। जो छात्र अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हुए हैं, मैं जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताऊंगा अगर उसे याद कर लेंगे, मैं आपको दावे के साथ कहता हूं कि आप ऑब्जेक्टिव सही करके और थोड़ा बहुत सब्जेक्टिव लिखकर 400 प्लस नंबर ला देंगे। ये हंड्रेड परसेंट हमारा दावा है, क्योंकि हम जो भी क्वेश्चन बताते हैं वो आपको ना सेम टू सेम क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन हॉल में पेपर में आपको मिल जाता है। तो आपको बस याद करने की जरूरत है और इस वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के पास, ठीक है ना। तो हम चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और जो भी क्वेश्चन बताएंगे उसको अच्छे से आप लोगों को याद कर लेना है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर आप लोगों का पहला नंबर क्वेश्चन है कि नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू की गई थी। ये क्वेश्चन बहुत जरूरी है, इसे याद करना, इसे याद कर लेना। इसका आंसर हो जाएगा 1804 ईस्वी में। क्या होगा? 1804 ईस्वी हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन दूसरा नंबर है कि गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? गैरीबाल्डी पेशे से नाविक था। दूसरा का आंसर आपका मिल जाएगा डी नंबर, नाविक था, याद रखना। मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, एग्जाम के समय हम आप लोगों को बहुत हेल्प करेंगे, पीडीएफ भी देंगे, सब कुछ देंगे, एग्जाम में आपको हेल्प भी करेंगे। लेकिन उसके लिए आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप में जुड़ जाते तो बहुत अच्छा रहता। व्हाट्सअप ग्रुप फ्री है, उसमें सब कोई ज्वाइन है, आप लोग भी ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप जाकर उसे ज्वाइन कर लेना। ओके, चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं ना। अगला क्वेश्चन हमारा है तीसरा नंबर, हिगेल कौन था? हिगेल बाबू एक दार्शनिक था। हिगेल कौन था? हिगेल एक दार्शनिक था, इसे याद रखना है। और चौथा नंबर क्वेश्चन है, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? बाबू कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में हुआ था, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा, जर्मनी में। और जर्मनी में इनका जन्म अठारह सौ अठारह ईस्वी में हुआ था, मई अठारह सौ अठारह ईस्वी में इनका जन्म जर्मनी में हुआ था। और इन, इनकी जो शादी हुई थी ना वो बहुत कम उम्र में हो गई थी। जो इसकी बीबी बनी थी ना, उस, उसकी बीबी का नाम था, यानी कि कार्ल मार्क्स जी का बीबी का नाम था जेनी। जेनी नामक युवती से ना इन्होंने विवाह किया था। एग्जाम में आ सकता है कि इनकी पत्नी का क्या नाम था, क्योंकि ये आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चन में दिया है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। अगला क्वेश्चन है कि अंकोरवाट का मंदिर कहाँ स्थित है? बाबू अंकोरवाट का मंदिर कंबोडिया में स्थित है। अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा कि अंकोरवाट का मंदिर कंबोडिया में स्थित है, लेकिन किस हिंदी हिंदू देवता का मंदिर है वो, तो बता देना विष्णु जी का है। ओके, अगला क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो राजा राम मोहन राय ने किया था। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने किया था? राजा राम मोहन राय ने किया था। तो छठा का आंसर आपका मिल जाएगा ऑप्शन नंबर ए मिल जाएगा, ऑप्शन नंबर ए मिल जाएगा छठा का, इसे आप लोगों को याद रखना है। अगर मैं अगला क्वेश्चन की बात करूं, सातवां नंबर, सातवां नंबर देखो क्वेश्चन यहाँ पर ना ऑप्शन गलत दिया है, क्योंकि क्वेश्चन है स्पेनिश जेनी का आविष्कार कब हुआ था। देखो स्पेनिश जेनी का आविष्कार हेम्फ्री डेवी नामक व्यक्ति ने किया था और इसका आंसर सत्रह सौ या तो चौंसठ होना चाहिए या तो इसका आंसर सत्रह सौ पैंसठ होना चाहिए, बट यहाँ पर आंसर दिया सत्रह सौ तिहत्तर। देखो सत्रह सौ तिहत्तर नहीं होगा, बहुत लोगों का सत्रह सौ सत्तर भी मानना है, लेकिन मैं आपको बता दूं जब ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा ना तो सत्रह सौ सत्तर चौंसठ या फिर आप पैंसठ पर ही टिक लगाना, बाकी ऑप्शन को छोड़ देना। मैं ये क्वेश्चन आपको बता देता हूँ, इतना पर ही टिक लगाना, बाकी किसी पर टिक मत लगाना, नहीं तो गलत हो जाएगा, क्योंकि हम लोगों ने बुक में देखा है। अगला हमारा क्वेश्चन पंद्रह नंबर आ गया ना, ये कितना नंबर था ना, सात नंबर था ना। अब देखो इधर, देखो इधर क्वेश्चन आपको मिलेगा आठ नंबर से बताना है ना, सात नंबर था, हाँ आठ नंबर आप लोगों का क्वेश्चन है कि सिखों के दसवें और अंतिम गुरु श्री गोविंद सिंह का जन्म बिहार के किस नगर में हुआ है? तो वो आपका नगर है पटना, जो बिहार राज्य, राज्य की राजधानी पटना है, तो पटना हो जाएगा, याद रखना। अगला क्वेश्चन है कि गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? गिरमिटिया मजदूर बिहार के पश्चिमी क्षेत्र से भेजे जाते थे। आंसर नौ का आपका मिलेगा बी नंबर, ओके, याद रखना। और आपका दसवां नंबर क्वेश्चन है कि गुटनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई किया था? तो गुटनबर्ग ने सर्वप्रथम बाइबिल नामक पुस्तक की छपाई किया था। और ये जो गुटनबर्ग थे ना, इनका जन्म भी जर्मनी में ही हुआ था, इनका भी जन्म जर्मनी में ही हुआ था। मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ, जो व्यक्ति व्हाट्सएप ग्रुप नहीं ज्वाइन किया ज्वाइन जरूर कर लेना। अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप नहीं ज्वाइन कर पाते हैं या फिर आपको लिंक नहीं मिलता तो ये आसानी से आप ये नंबर नोट कर लो, नाइन टू डबल फोर, इस नंबर को हमारे नाम से सेव कर लेना, हमारे नाम से इस नंबर को सेव कर लेना। और सेव करने के बाद ना, सेव करने के बाद इस पर आप लोग ना व्हाट्सअप करना हाई लिखकर, ठीक है ना, हाई लिखकर जैसे ही आप व्हाट्सअप करेंगे ना, तो मैं इधर से, मैं इधर से ना आपको व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक भेज दूंगा और उस लिंक पर क्लिक करके आप ग्रुप ज्वाइन कर लेना। Nine two double four five nine zero seven last में डबल नाइन, इस नंबर को आप लोग नोट कर लेना और व्हाट्सअप ग्रुप में जुड़ने वाला ये नंबर है, ओके। अगला हमारा क्वेश्चन है ग्यारह नंबर कि क्षेत्रवाद की भावना का एक उपपरिणाम है। तो बाबू क्षेत्रवाद की भावना का एक उपपरिणाम होता है अलगवाद, आंसर आपका मिल जाएगा डी नंबर, याद रखना। और जो आपका अगला क्वेश्चन है, आपका अगला क्वेश्चन है बारह नंबर कि संघ राज्य की विशेषता नहीं है, तो संघ राज्य की विशेषता कौन नहीं है? इकहरी शासन व्यवस्था हो जाएगा, इकहरी शासन हो जाएगा। संघ राज्य की विशेषता नहीं है, इकहरी शासन व्यवस्था होगा ना, देख लीजिए, या फिर या फिर लिखित संविधान होगा, लिखित संविधान नहीं होना चाहिए ना, इकहरी शासन व्यवस्था। अगला क्वेश्चन है संविधान के अनुसार भारत, संविधान के अनुसार भारत राज्यों का संघ होता है, राज्यों का संघ होता है, आंसर आपका बी नंबर मिल जाएगा, ओके। अब मैं बात करता हूँ अगला क्वेश्चन, देखो जो अगला क्वेश्चन हमारा चौदह नंबर है ना, ये क्वेश्चन है कि बिहार में पंचायती, बिहार में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए कितने सीटें आरक्षित है? अगर सीटें कहेगा तो आप थर्टी थ्री पर टिक लगाना, यानी कि तैंतीस प्रतिशत। लेकिन जब आरक्षण की बात कहेगा तो आरक्षण की अगर बात कहेगा ना आरक्षण, तब आप लोग पचास प्रतिशत पर टिक लगाना, लेकिन आरक्षण की बात यहाँ पर नहीं कही जा रही है। हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ओके, याद रखना। अब मैं बात करता हूँ चौदह नंबर तो हो गया ना, अब देखो हम बात करते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन। पंद्रह नंबर हम लोगों का क्वेश्चन है कि चिपको आंदोलन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो चिपको आंदोलन की शुरुआत उत्तराखंड से हुआ था, पेड़ बचाने से संबंधित है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए मिल जाएगा, पेड़ बचाने से संबंधित है। जो चिपको आंदोलन है ना उसका वो संबंध है पेड़ बचाने से, ओके। आंसर आपका मिल जाएगा पंद्रह का ए नंबर। अगर मैं बात करूं अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। यहाँ पर मैं दो क्वेश्चन आपको कराऊंगा, दोनों में से एक क्वेश्चन फंसेगा। क्वेश्चन है सोलह नंबर, वर्ष उन्नीस में भारतीय राजनीति में किस लिए जाना जाता है? बाबू वर्ष 1975 ईस्वी में ना हमारे हमारे देश के अंदर एक आपातकाल लागू हुआ था, बहुत खतरनाक बहुत डेंजरस आपातकाल था, याद रखना है। यानी कि 1975 ईस्वी में ना 1975 ईस्वी में हमारे देश के अंदर आपातकाल लागू हुआ था। अगर भाई वे क्वेश्चन पूछा है कि 1977 ईस्वी में क्या हुआ था, तो 1977 ईस्वी में ना भारतीय जनता पार्टी को भारी मतों से विजयी प्राप्त हुआ था और उसी समय से वो अपने सत्ता में प्रवेश कर गया। और इसके तीन साल बाद 1980 ईस्वी में भारतीय जनता पार्टी को मैंने मतलब कि भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हो गई थी। ओके, याद रखना ये सब क्वेश्चन एग्जाम में आता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में लोकतंत्र, भारत में किस तरह की लोकतंत्र की व्यवस्था की गई है? बाबू जो हमारा भारत देश है ना, हमारे भारत देश में ना अप्रत्यक्ष रूप से लोकतंत्र की स्थापना की गई है, जबकि स्विट्जरलैंड जो है ना वहाँ पर प्रत्यक्ष रूप से किया गया है, लेकिन हमारे भारत देश में ना अप्रत्यक्ष रूप से लोकतंत्र की स्थापना की गई है। इसे आप लोगों को अच्छे से याद कर लेना है। अगर मैं अगला क्वेश्चन की बात करूँ, लिच्छवी गणतंत्र भारत के किस राज्य में अवस्थित है?
तो लिच्छवी मतलब कि लिच्छवी ट्रेन आप लोग नाम सुने ना, लिच्छवी ट्रेन, उसी से आप पहचान सकते हो कि इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिहार राज्य हो जाएगा। ओके, बिहार राज्य पर टिक लगाना। अगला क्वेश्चन आपका उन्नीस नंबर है, निम्न में कौन प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है? मतलब कि किसे आप प्राथमिक क्षेत्र कहेंगे? तो जो कृषि होता है ना, जिसमें किसान खेती वेती करते हैं, किसान मछली पालते हैं, तो वही हमारा होगा। क्या होगा? वही हमारा हो जाएगा कृषि से संबंधित, यानी कि प्राथमिक क्षेत्र में हमारा कृषि क्षेत्र हो जाएगा। ओके, याद।
तो आप लोग इसे जरूर याद करना। अगला हमारा क्वेश्चन बनता है, अगला क्वेश्चन हमारा बनता है बीस नंबर। बीस नंबर हमारा क्वेश्चन है कि किसने कहा कि बिहार के विकास के बिना भारत का विकास संभव नहीं है? तो आप लोगों ने आप लोगों ने सबसे महान व्यक्ति और सबसे अच्छे व्यक्ति का नाम सुने होंगे, doctor A P J Abdul Kalam. इन्होंने ही कहा था कि अगर बिहार का विकास नहीं हो पाएगा ना तो भारत का भी विकास नहीं हो पाएगा। बट आज इस समय इस सिचुएशन में ये उल्टा चल रहा है। ओके, चलिए तो आंसर हमारा मिल गया ना ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन, इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? तो भारत में एक ऐसा राज्य है जिसका नाम है गोवा। गोवा राज्य का प्रति व्यक्ति आय सबसे ज़्यादा है। अगर सबसे कम में पूछे ना, अगर सबसे कम में मैं बात करूं कम कि किसका प्रति व्यक्ति आय कम है, तो आपका हो जाएगा बिहार राज्य। बिहार राज्य का प्रति व्यक्ति आय सबसे कम होता है। ओके, अब देखिए अगला क्वेश्चन आप लोग बाईस नंबर आप लोगों का क्वेश्चन है, बाईस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में कौन मुद्रा का एक आधुनिक रूप नहीं है? मुद्रा का एक आधुनिक रूप कौन नहीं है? मतलब समझते हो ना, मुद्रा का वो आधुनिक रूप नहीं है, तो जमा, जमा आधुनिक रूप नहीं है, याद रखना। अगला हमारा क्वेश्चन है कि निम्न में कौन संस्थागत वित्तीय संस्था के लिए उदाहरण है? संस्थागत वित्तीय संस्था के लिए एक उदाहरण बनके दिख रहा है आप लोगों को। तो देखिए क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक या फिर व्यवसायिक बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक देख रहे हैं ना, जो संस्थागत वित्तीय संस्था संस्थानों के लिए उदाहरण है, तो हमारा आंसर मिल जाएगा डी नंबर। अगला क्वेश्चन है कौन सी सेवा सरकारी सेवा है? तो माल सेवा। माल सेवा दिया है? नहीं दिया है ना। कौन सी सेवा गैर सरकारी? नहीं नहीं, गैर सरकारी कहेगा तो आप लोग माल सेवा पर टिक लगाना, बट यहाँ पर कह रहे कौन सी सेवा सरकारी सेवा है, तो सरकारी सेवा में हमारा क्या आ जाएगा? तो सरकारी सेवा में जैसे कि हमारा सैन्य सेवा आ जाएगा, सैन्य सेवा, ओके, सैन्य सेवा आ जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका मिल जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर मिल जाएगा, सैन्य सेवा आ जाएगा, ओके। अगला क्वेश्चन, वैश्वीकरण के मुख्य कितने अंग होते हैं? वैश्वीकरण का मुख्य रूप से पांच गो अंग होता है, और आप लोग को याद रखना है वैश्वीकरण का परिभाषा भी एग्जाम में आता है कि इसको परिभाषित करें दो नंबर में। और अगला क्वेश्चन है छब्बीस नंबर कि स्वर्ण की परिशुद्धता को सुनिश्चित करने के लिए किस मान्यता चिन्ह का प्राप्त होना आवश्यक होता है? तो हाल मार्क हो जाएगा, हाल मार्क हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर मिल जाएगा, हाल मार्क, इसे याद रखना। अगला आपका क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर कि किसने कहा कि संसाधन होते नहीं बल्कि बनते हैं? किसने कहा था संसाधन, अ, किसने कहा संसाधन होते नहीं बनते हैं? ये जिम्मरमैन ने कहा था। जिम्मरमैन एक व्यक्ति का नाम है, इसी व्यक्ति ने कहा था कि संसाधन एक्चुअली में होते नहीं बल्कि वो बनते हैं, ये सही बात है। अब देखिए अगला क्वेश्चन आपका है सत्ताईस के बाद अट्ठाईस नंबर कि देश के बांधों को भारत का मंदिर कहा था। तो देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था देश के बांधों को भारत का मंदिर। हमारा अट्ठाईस का आंसर मिलेगा सी नंबर। अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किए, एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, सब लोग वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, ओके। अगला क्वेश्चन हमारा उनतीस नंबर है। उनतीस नंबर हमारा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित नदियों में से किसे बिहार का शोक कहा जाता है? वह है आपका कोसी नदी। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। आंसर आपका मिल जाएगा उनतीस का सी नंबर। अब मैं बात करूँ तीस नंबर, तो तीस नंबर क्वेश्चन है भारत के किस राज्य में सोनापी खेती यानी कि सीढ़ी नूना नुमा खेती प्रचलित है? मतलब कि सोनापी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? तो आप लोगों को पता ना कि उत्तराखंड जो राज्य है ना वहाँ पर सोनापी कृषि की जाती है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तीस नंबर आपके लिए, ओके। अब मैं बात करता हूँ इकतीस नंबर क्वेश्चन। इकतीस नंबर आपका क्वेश्चन है यहाँ पर कि निम्न में कौन खरीफ फसल है? खरीफ फसल मतलब कि चावल जैसे हो गया, चावल के सीजन में जो भी मतलब कि चीज़ आप बोएंगे ना, जैसे जब धान की रोपनी होती है ना, तो धान की रोपनी में हम लोग मक्का भी बो देते हैं, यानी कि मकई जिसको आप लोग बोलते हो, और हम लोग साथ में कपास भी उसी समय बोते हैं। मतलब कि हम आंसर ऑप्शन नंबर डी पर लगा सकते हैं, क्योंकि ये तीनों फसल एक ही सीजन में बोई जाती है और इनको हम लोग खरीफ फसल नाम देते हैं। जैसे कि गेहूँ के सीजन में गेहूँ, मटर, सरसों, तीसी वगैरह हम लोग बोते हैं ना, तो वो हमारा रबी फसल के अंतर्गत चला जाता है। अब देखिए अगला क्वेश्चन आपका है बत्तीस नंबर कि इनमें से कौन सूती वस्त्र उत्पादन में अग्रणी है? मतलब कि सूती वस्त्र उत्पादन में सबसे नंबर वन पर कौन सा है जी? तो आप लोग को बता देना है मुंबई है। कौन सा है जी? मुंबई, मुंबई, ठीक है ना, शहरों का डॉन है मुंबई, याद रखना। आंसर आपका क्या मिल जाएगा? मुंबई हो जाएगा। अगर मैं बात करूं अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है थर्टी थ्री, निम्न में कौन विदेशी ब्रांड नहीं है? यहाँ पर विदेशी ब्रांड कौन नहीं है? क्या हुंडई है, फोर्ड है, टायोल टोयोटा है, टोयोटा और टाटा। तो आप लोग को अच्छे से देखने को मिल रहा होगा कि जो टाटा है ना वो विदेशी ब्रांड थोड़ी ना है, टाटा तो हमारा इंडियन ब्रांड है। अगला क्वेश्चन आपका है चौंतीस नंबर, चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि भारत का सबसे बंदर बड़ा बंदरगाह कौन सा है? भारत का जो सबसे बड़ा बंदरगाह है ना, उस बंदरगाह का क्या नाम है? तो चेन्नई। क्या नाम है जी? चेन्नई। ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा बी नंबर, चेन्नई हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार की किस नदी पर नदी घाटी परियोजना नहीं है? नदी घाटी परियोजना नहीं कहा रहा है ना, तो अगर नहीं कहेगा तो पुनपुन हो जाएगा, बाकी गंडक, सोन और कोसी ये सब है। और एग्जाम में आता है कोसी नदी घाटी परियोजना से क्या समझते हैं आप, क्या समझते हैं सोन नदी घाटी परियोजना से क्या समझते हैं, गंडक से आप क्या समझते हैं, ये एग्जाम में आएगा तो पाँच नंबर का आएगा। कभी कभी कोसी नदी घाटी परियोजना के बारे में पूछ देता है दो नंबर में, बाकी पाँच नंबर का भी यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। अगला क्वेश्चन है, संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थित है? तो बिहार राज्य की राजधानी पटना में स्थित है। आंसर आपका मिल जाएगा, आपका डी नंबर मिल जाएगा, याद रखना। अगला आपका क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन आपका सैंतीस नंबर है, इनमें से कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है? कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है? देखो आतंकवाद प्राकृतिक आपदा नहीं है, क्योंकि आतंकवाद मनुष्य के द्वारा फैलाया जाता है। बाकी बाढ़, सुनामी, भूकंप ये प्रकृति का then होता है, ये आता है तो किसी को बताकर नहीं आता है, बल्कि आतंकवाद यानी कि कोई आतंकवाद मचा रहा है या फिर कोई नहीं कहता है कि कल दंगा होगा, कल आतंकवाद होगा, कल हम लोग मतलब ना आतंकवाद करेंगे, तो ये सब मनुष्य के द्वारा किया जाता है और मनुष्य खुद बता भी देता है कि कल हम लोग दंगा फसाद करेंगे। तो हमारा आंसर ऑप्शन नंबर ए बनेगा, इसे याद रखना। अगर मैं अगला क्वेश्चन की बात करूं कि बिहार के किस नदी को बिहार का, बिहार के किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है, तो कोसी नदी। ये क्वेश्चन लगता है दो बार रिपीट हो गया, तो कोसी नदी आपका हो जाएगा बी नंबर। अगला क्वेश्चन, बिहार में विनाशकारी भूकंप कब आया था? आपको पता है ना, बिहार में एक विनाशकारी भूकंप आया था उन्नीस सौ चौंतीस में आया था ना, तो उन्नीस सौ चौंतीस में आप लोग टीके लगाना। और एक और बात मैं आपको बताने वाला हूँ जो आप लोगों को अच्छे से याद रखना है, अभी इसके बाद ना कई बार भूकंप आ चुका है, अभी हाल फिलहाल में एक बार और भूकंप आया था जो आप लोगों को मतलब ना देखने को मिला होगा, आप लोग आंखें से खुद देखे होंगे अपने खुले आंखों से। ओके, तो ये क्वेश्चन हो गया उनतालीस। अब चालीस नंबर देखिए, सुखाड़, कृषि सुखाड़ होता है। जब देखो आपके यहाँ खेती होती होता होगा तो आप लोग देखते होंगे ना कि हमारे खेती, हमारे खेतों में सुखाड़ पड़ गया है, डरान फटने लगा है, बारिश नहीं हो रही है, मतलब उसका क्या कारण होता है? कृषि जो किसान होते हैं, खेती करते हैं, उनके, उनके खेतों में सुखाड़ पड़ जाता है, उसका कारण क्या होता है आपको पता है? आप लोग खुद बता सकते हो। जल के अभाव के कारण, यानी कि जल नहीं है, जल नहीं खेत में होता है, यानी कि जब पानी ही नहीं बरसेगा, यानी कि वर्षा ही नहीं बरसेगा तो आपके खेत में कैसे पानी जब पानी होगा? अब आप पंपू सेट को चालू करेंगे, उसमें पानी भरेंगे तो कितना भरेंगे, कितना खेतों में भरेंगे और कहाँ कहाँ किस एरिया में पानी चलाएंगे, नहीं ना हो पाएगा। तो आप डायरेक्ट कहिए कि जल के अभाव के कारण कृषि सुखाड़ होता है। अगला क्वेश्चन है, बिहार की पहली रेल लाइन निम्न में कौन सी है? East India railway, option number B मिल जाएगा, ईस्ट इंडिया रेलवे। ओके, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका बयालीस नंबर कि भारत के किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था? तारापुर। तारापुर नाम याद है ना, तारापुर महाराष्ट्र में स्थित है। तारापुर का नाम समझे ना, जो महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है, याद रखना। अगर मैं अगला क्वेश्चन की बात करूं तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना कब हुई थी? ये एग्जाम में हर साल पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, यही एक ऐसा क्वेश्चन है जो एग्जाम में हर साल आता है। राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की स्थापना किसने कब किया गया था? तो 1925 ईस्वी में किया गया था, लेकिन इस, इसकी स्थापना जिन्होंने किया था ना उस व्यक्ति का नाम था के बी हेडगेवार। क्या नाम था? के बी हेडगेवार नाम था, नाम भी याद रखना। और चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में सहकारिता आंदोलन का प्रारंभ कब हुआ? भारत में सहकारिता आंदोलन का प्रारंभ कहाँ हुआ, कब हुआ था? सहकारिता आंदोलन कहाँ है ना, तो इसका आंसर मिल जाएगा आपका ऑप्शन नंबर मिल जाएगा 1904 ईस्वी में हुआ था, 1904 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन आपका है पैंतालीस नंबर। पैंतालीस नंबर आप लोगों का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में, निम्नलिखित व्यक्तियों में कौन लोकतंत्र में रंगभेद के विरुद्ध नहीं था? वो व्यक्ति था जेड गुड्डी, उस व्यक्ति का नाम था जेड गुड्डी। क्या नाम था? जेड गुड्डी। नाम याद रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगला क्वेश्चन आर्थिक विकास संबंधित है, आर्थिक विकास संबंधित है तो आर्थिक विकास हमारा परिणात्मक परिवर्तन से भी और गुणात्मक परिवर्तन से भी संबंधित है, यानी कि आंसर आपका मिल जाएगा छियालीस का आपका सी नंबर मिल जाएगा। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से क्या नई आर्थिक नीति का अंग नहीं है? मतलब कि इनमें से कौन है जो नई आर्थिक नीति का अंग नहीं होता? देखो निजीकरण है, वैश्वीकरण है, उदारीकरण है, लेकिन हमारा राष्ट्रीयकरण नहीं है, ये राष्ट्रीयकरण इसमें शामिल नहीं है, इसलिए हमारा आंसर मिल जाएगा सैंतालीस का सी नंबर राष्ट्रीयकरण। अब देखो अगला क्वेश्चन आपका अड़तालीस नंबर है, ओके, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि विकासशील देशों में का, का, कार्यशील जनसंख्या अधिकांशतः संलग्न है, तो यहाँ पर हमारा आंसर मिल जाएगा कृषि क्षेत्र में, यानी कि दोस्तों विकासशील, हाँ ठीक है ठीक है, बहुत बढ़िया। आंसर क्या मिल जाएगा आपका? आंसर ऑप्शन नंबर ए मिल जाएगा, इसे याद रखना। अगर मैं अगला क्वेश्चन उनचास नंबर की बात करूँ तो उनचास नंबर क्वेश्चन है कि एक समाजवादी अर्थव्यवस्था में सर्वाधिक बल किस पर दिया जाता है? किस पर दिया जाता है? तो लोक, लोक कल्याण पर दिया जाता है। आंसर मिल जाएगा आपका डी नंबर, लोक कल्याण पर दिया जाता है। अगला क्वेश्चन आपका पचास नंबर है कि नरेगा, नरेगा कार्यक्रम के नाम के साथ किस व्यक्ति का नाम जोड़ा गया है? तो वह है हमारे महात्मा गांधी जी। महात्मा गांधी जी जिनका जन्म दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में गुजरात के पोरबंदर में हुआ था, आप सभी को पता ही होगा। तो एक काम करते हैं, इस क्वेश्चन को आप याद कर लिए, अगर याद हो गया बहुत अच्छी बात है, नहीं याद हुआ चलो इसका पीडीएफ हम ग्रुप में शेयर करते हैं, सब लोग ग्रुप से डाउनलोड कर लो, आंसर भी दे देंगे। तो ग्रुप आप लोग ज्वाइन किए वो नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर ग्रुप ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में हम डाल चुके हैं ऑलरेडी, ओके।